नमस्कार, आज हम पुदीने का शरबत बनाएंगे। इसको बनाने के लिए एक तिहाई कप पुदीना लिया है, आइस क्यूब पाँच से छः, चीनी दो बड़े चम्मच, नमक आधा छोटी चम्मच, नींबू दो, पानी एक कप। सबसे पहले हम एक ब्लेंडर लेंगे। ब्लेंडर में अच्छी तरह से धोया हुआ ताज़ा पुदीना डाल देंगे। ताज़ा पुदीना होना चाहिए, उससे उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। डाल देंगे चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नींबू का रस डाल दिया है, दो नींबू का रस डाला है। कुछ बर्फ़ के टुकड़े। ऐसा करने से ये बड़ा ठंडा बनता है और इसका रंग भी हरा ही रहता है। अब डाल देंगे इसमें पानी। पानी डालकर ढक्कन लगाकर इसको ब्लेंड कर देंगे। वाह, क्या मज़ेदार अच्छा जूस बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको छान देंगे ताकि इसके बारीक बारीक पत्तियों के कण अच्छी तरह से निकल जाएं। अगर हम ऐसे बनाएंगे तो वो पीने में हमें स्वाद नहीं लगेगा। तैयार हो गया है। ग्लास लेंगे, ग्लास में डाल देंगे आइस क्यूब्स और इसमें डाल देंगे लेमोनेड। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और गर्मी में हमें लू से बचाता है। ये सबको बहुत ही स्वाद आता है। गर्मियों में हमें इसको ज़रूर पीना चाहिए। इसको अब हम गार्निश पुदीने की पत्ती से कर देंगे। मेरी वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए। अब हम रख देंगे एक नींबू का टुकड़ा। आप अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। लीजिए, मज़ा लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद। नमस्कार।